Hello everyone, this is Alix Smith. Welcome to Knowledge and Ambition. This is a platform for study in a smart way. तो स्वागत है आपका करंट अफेयर टुडे के सेशन में। आज है 18th April 2020 और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 18th April के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो वीडियो को एंड तक देखना है और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो है आप तक रेगुलरली पहुंचते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं और इस वीडियो का पीडीएफ है आपको वो whatsapp group में मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप सोशल मीडिया के सभी प्लेटफॉर्म पर जो है नॉलेज द ambition के साथ जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी लिंक दे दिए गए हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, which app has been launched by agriculture ministry to facilitate transportation of food grains. कृषि मंत्रालय ने खाद्यान्न के परिवहन की सुविधा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? किसान रथ, कृषि संवाद संवादन, किसान रेल या किसान साथी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, यानी किसान रथ। कृषि मंत्रालय ने खाद्यान्न के परिवहन की सुविधा के लिए किसान रथ नामक ये ऐप लॉन्च किया है। आपको ये याद रखना है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। बात करें आपके एग्रीकल्चर मिनिस्टर की, तो प्रेजेंट टाइम पे जो आपके एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं वो है नरेंद्र सिंह तोमर। इनके बारे में आपको याद रखना है। इनके द्वारा एक किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है to facilitate transportation of food grains and perishable during lockdown. तो आपको इस मोबाइल ऐप का नाम याद रखना है और साथ ही में आपके एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा ये ऐप लॉन्च की गई है और एग्रीकल्चर मिनिस्टर का नाम भी आपको याद रखना है। नरेंद्र सिंह तोमर आपके प्रेजेंट टाइम पे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर टू, पूछा गया कि which states research institute has developed low cost COVID nineteen diagnostic kit named Chitra gene LAMP N. किस राज्य के शोध संस्थान ने कम लागत वाली COVID nineteen diagnostic kit Chitra gene LAMP N विकसित की है? मध्य प्रदेश ने, केरला ने, उत्तर प्रदेश ने या तेलंगाना ने? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी केरला ने। जो आपकी केरल राज्य सरकार ने है, केरल राज्य के शोध संस्थानों ने कम लागत वाली कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट जो आपकी विकसित की है, जिसका नाम है चित्रा जीन लैम्पेन। आपको इसका नाम याद रखना है और ये केरल राज्य के शोध संस्थानों द्वारा तैयार की गई है कम लागत वाली कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट। तो आपको इसका नाम याद रखना है और साथ ही में इसके राज्य का नाम यानी केरल का नाम याद रखना है। केरल के शोध संस्थानों द्वारा जो है ये विकसित की गई है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, पूछा गया कि Delhi government has launched which new application to fight COVID nineteen virus. Delhi सरकार ने कोविड नाइन्टीन वायरस से लड़ने के लिए कौन सा नया एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा एक और नया ऐप जो है लॉन्च किया गया है, उसका आपको नाम बताना है।
एस एस कोरोना, ज़िंदगी कोरोना या सहयोग। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी एस एस कोरोना। जो ये S S corona option number one है, ये इसी नाम की ऐप जो है दिल्ली गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च की गई है कोविड नाइन्टीन वायरस से लड़ने के लिए। तो आप इसको याद रखिएगा, एस एस कोरोना ऐप का नाम याद रखना है, ये दिल्ली सरकार द्वारा लॉन्च की गई है to fight with COVID nineteen virus. Next है आपका क्वेश्चन नंबर फोर, पूछा गया कि who has been appointed as the ambassador for World Wildlife Fund India. World Wildlife Fund India के नए एम्बेसडर कौन नियुक्त हुए हैं? आपको बताना है दीपिका पादुकोण, आलिया भट्ट, विराट कोहली या विश्वनाथन आनंद। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी विश्वनाथ आनंद जो आपके World Wildlife Fund India के एम्बेसडर अपॉइंट किए गए हैं। अब विश्वनाथन आनंद की बात करें तो विश्वनाथन आनंद के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये एक चेस प्लेयर हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि विश्वनाथन आनंद जो है किस खेल से संबंधित है, तो आपको पता होना चाहिए ये चेस खेलते हैं। और इनके बारे में जो फाइव टाइम वर्ल्ड चैंपियन रहे हैं Viswanathan Anand. Viswanathan Anand has been appointed as the new ambassador for World Wildlife Fund India environment education programme. तो आपको इनके बारे में डिटेल्स याद रखनी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया है कि when is World Haemophilia Day observe. World Haemophilia Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? अप्रैल सिक्सटीन को, अप्रैल सेवनटीन को, अप्रैल एटीन को या अप्रैल नाइनटीन को? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी अप्रैल सेवनटीन को। जो वर्ल्ड हेमोफीलिया डे है सेलिब्रेट किया जाता है प्रत्येक वर्ष सतारह अप्रैल को। This day's theme this year is, यानी 2020 की आपकी थीम रही है इसकी get plus involve virtually and stay safe. आपको ये 2020 की इसकी थीम भी याद रखनी है। और ये वर्ल्ड हेमोफीलिया डे कब मनाया जाता है? सतारह अप्रैल को मनाया जाता है। और 2020 की जो इसकी थीम रही थी get plus involve virtually and stay safe, तो इसकी थीम रही है 2020 की, आपको ये याद रखनी है। नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमारे वन लाइनर है, इन्हें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बताया गया है कि एशिया में जो है 60 वर्षों में पहली बार ज़ीरो परसेंट वृद्धि दर जो है दर्ज की गई है 2020 में। ये आपकी आईएमएफ की रिपोर्ट आई है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, कि एशिया में 60 वर्षों में पहली बार जो है ज़ीरो प्रतिशत वृद्धि दर्ज वृद्धि दर जो है वो दर्ज की गई है इसी वर्ष 2020 में। नेक्स्ट है आपका Vineet Arora appointed as the MD and CEO of Paytm General Insurance. Paytm General Insurance के नए एमडी एंड सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? विनीत अरोड़ा। तो आपको इनका नाम याद रखना है। और जो पेटीएम जनरल इंश्योरेंस है इसके एमडी एंड सीईओ नियुक्त किए गए हैं ये नए, आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है China releases fourth Asian Para Games 2020 mascot as Fifi bird. अब चाइना के द्वारा आप चौथे एशियन पैरा गेम्स के जो आपके 2022 में होंगे उसका जो मैस्कॉट जारी कर दिया गया है, इसका मैस्कॉट इनके द्वारा रखा गया है फीफी बर्ड को, यानी फीफी जो पक्षी है इस, इसे जो है एज अ मैस्कॉट लॉन्च किया है फोर्थ एशियन पैरा गेम्स 2022 के लिए चाइना द्वारा, याद रखना है आपको। नेक्स्ट आपका कॉमेडी क्लासिक खूबसूरत actor Ranjit Chowdhury passes away at 65 in the US. जो आपके रंजीत चौधरी हैं इनका हाल ही में निधन हो गया। ये क्या थे आपके, एक कॉमेडी क्लासिक एक्टर थे, आपको याद रखना है रंजीत चौधरी के बारे में। नेक्स्ट आपका first ever online training of coaches during COVID nineteen lockdown sports ministry. Sports ministry के द्वारा ये कहा गया है जो आपका फर्स्ट एवर ऑनलाइन ट्रेनिंग है कोचेस की, जो आपके स्पोर्ट्स के कोचेस होते हैं उनकी ऑनलाइन ट्रेनिंग की शुरुआत की गई है during COVID nineteen lockdown, the first ever online training sports ministry के द्वारा एक रिपोर्ट दी गई है। नेक्स्ट आपका former Pakistani first class cricketer Zafar Sarfraz passed away at 50 due to corona virus. आपके जो सर, जफर सरफराज है उनका हाल ही में निधन हो गया, तो वो क्या थे आपके, वो फॉर्मर पाकिस्तानी क्रिकेटर थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है। आपसे एग्जाम में ऑब्विचुरीज पूछ ली जाती है तो आपको इन पे इनको डेली बेसिस पर पढ़ना है ताकि आपको जल्दी से एग्जाम में रिकॉल हो जाए, आपको याद रहे। वो याद रखना है जफर सरफराज जिनका हाल ही में निधन हो गया वो क्या थे आपके, फॉर्मर पाकिस्तानी क्रिकेटर थे और ड्यू टू कोविड नाइन्टीन इनका निधन हो गया है एट द फिफ्टी, यानी पचास वर्ष के थे। नेक्स्ट आपका Andhra Pradesh CM Jagan Mohan Reddy launches Y S R Nirman online platform. जो आपका नया ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है, नाम है आपका वाई एस आर निर्माण। ये किसके द्वारा, आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी द्वारा लॉन्च किया गया है। तो आपको इसका नाम याद रखना है वाई एस निर्माण, जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है ये लॉन्च किया गया है आंध्र प्रदेश के, आंध्र प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। आंध्र प्रदेश के सीएम कौन है, जगन मोहन रेड्डी। तो जगन मोहन रेड्डी के द्वारा ये ऐप, ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो है लॉन्च किया गया है। तो आपको मैक्सिमम टाइम देखने को मिलेगा कि जो आपके आंध्र प्रदेश की जितने भी ऑनलाइन पोर्टल है, जितनी भी मैक्सिमम ऐप्स है कुछ को छोड़कर, तो सभी की जो है आपकी वाई एस आर यानी वाई एस आर से ये शुरुआत कर दी है। अब वाई एस आर का फंडा क्या है और आंध्र प्रदेश की सभी स्कीम्स के ऊपर हम एक अलग सेशन करेंगे, वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में मैं आपको बता दूंगा। तो आपको फिलहाल याद रखना है कि Y S R Nirman online platform जो है ये आंध्र प्रदेश चीफ मिनिस्टर जगनमोहन रेड्डी द्वारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ही लॉन्च किया गया है। और नेक्स्ट है हमारा कुछ important important days of April जिन्हें हम डेली बेसिस पर यहाँ पर रिवाइज करते हैं। फर्स्ट अप्रैल की बात करें तो उत्कल दिवस मनाया जाता है, यानी उड़ीसा डे भी फर्स्ट अप्रैल को मनाया जाता है। सेकेंड अप्रैल को हम मनाते हैं वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे, और इसकी 2020 की जो थीम रही थी वो रही थी द ट्रांजिशन ऑफ अडल्टहुड।
ट्रांजिशन ऑफ अडल्टहुड आपको 2020 की इसकी थीम रखनी थी वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे की, जो कि मनाया जाता है सेकेंड अप्रैल को। यहाँ पर कुछ और भी इसके बारे में बात करें तो it was first observe in 2008, ये 2008 में जो है पहली बार मनाया गया था। नेक्स्ट आपका फोर्थ अप्रैल, फोर्थ अप्रैल को हम international day of mine awareness मनाते हैं। फिफ्थ अप्रैल को national maritime day, seventh April को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है और एट्थ अप्रैल को मनाया जाता है इंटरनेशनल रोमानी डे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। एट्थ अप्रैल को इंटरनेशनल रोमानी डे मनाया जाता है। Globally to raise awareness the issues faced by the Romani people and celebrate to celebrate the Romani culture. तो आपको याद रखना है एट्थ अप्रैल को इंटरनेशनल रोमानी डे मनाया जाता है। टेंथ अप्रैल की बात करें तो आपका वर्ल्ड होम्योपैथी डे मनाया जाता है और 2020 की इसकी जो थीम रही थी वो रही थी enhancing the scope of homeopathy in public health. तो 2020 की ये थीम भी आपको याद रखनी है, tenth April world homeopathy day. Next आपका इलेवेंथ अप्रैल, इलेवेंथ अप्रैल को आपका मनाया जाता है, इलेवेंथ अप्रैल को आपका नेशनल सेफ मदरहुड डे मनाया जाता है। और साथ ही में बात करें international day of human space flight, तो international day of human space flight day जो आपका ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेल्थ अप्रैल को मनाया जाता है और साथ ही में ट्वेल्थ अप्रैल को आपका ईस्टर फेस्टिवल भी मनाया जाता है। नेक्स्ट है आपका थर्टीन अप्रैल को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था और चौदह अप्रैल को जो है आपका फोर्टीन अप्रैल को doctor B R Ambedkar remembrance day मनाया जाता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती चौदह अप्रैल को मनाई जाती है और पंद्रह अप्रैल को हिमाचल डे आपका सेलिब्रेट किया जाता है। और साथ ही में बात करें आपका कुछ इंपॉर्टेंट, इन्हें आपको याद रखना है, जो इंडियन आर्मी ने जो है आपका थर्टी सिक्स सियाचिन डे जो है वो थर्टीन अप्रैल 2020 को सेलिब्रेट किया है। जो आपका नंबर कौन से नंबर का जी ये सियाचिन डे था, थर्टी सिक्स नंबर का सियाचिन डे जो है इंडियन आर्मी के द्वारा जो है तेरह अप्रैल 2020 को मनाया गया है। बात करें वर्ल्ड चागा डिजीज डे, आपका वर्ल्ड चागा डिजीज डे काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, आपको इस पर मेन फोकस करना है। तो आपको याद रखना है वर्ल्ड चागा डिजीज डे आपका चौदह अप्रैल को मनाया जाता है और 2020 में ही इसकी शुरुआत की गई, यानी इसी वर्ष चौदह अप्रैल से इसकी शुरुआत की गई है world Chagas disease day to spread the awareness about the world Chaga जो रोग दिवस है आपका वर्ल्ड चागा रोग दिवस। तो चागा रोग जो है उनके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये डे सेलिब्रेट किया जाएगा। फर्स्ट टाइम 2020 में सेलिब्रेट किया गया, चौदह अप्रैल को ये प्रत्येक वर्ष मनाया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं international mathematics day. International mathematics day आपका चौदह मार्च को मनाया जाता है और साथ ही में international day for action for rivers 2020 ये भी मार्च चौदह को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके सेवनटीन अप्रैल की। तो सेवनटीन अप्रैल को हमने यहाँ पर एक डे डिस्कस किया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ये भी याद रखना है। कौन सा? वर्ल्ड हेमोफीलिया डे, ये सेवनटीन अप्रैल को मनाया जाता है। और आज के दिन की बात करें ईटीन्थ अप्रैल की, तो ईटीन्थ अप्रैल को आज है आपका इंटरनेशनल हेरिटेज डे, यानी वर्ल्ड हेरिटेज डे है जो आपका वर्ल्ड हेरिटेज डे, ये ईटीन्थ अप्रैल को यानी आज के दिन ही मनाया जाता है। नेक्स्ट आपका important question of the day, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पूछा गया कि name the multilingual science communication initiative launch by the government of India. आपको भारत सरकार द्वारा शुरू की गई बहुभाषी विज्ञान संचार पहल का नाम बताना है। इनमें से निम्नलिखित में से कौन सी जो है भारत सरकार द्वारा शुरू की गई बहुभाषी विज्ञान संचार पहल है, यानी मल्टीलिंगुअल साइंस कम्युनिकेशन इनिशिएटिव। को ज्ञान, को साइंस, कोविड साइंस या फिर आपका कोविड ज्ञान। तो इसका राइट आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इस क्वेश्चन को हम करंट अफेयर के सेशन में पहले की वीडियोस में अगर आप रेगुलर करंट अफेयर सेशन में जुड़े हो तो हम इन्हें पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट है आपका लास्ट वीडियो में जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था उसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कितने भारतीय अमेरिका को जो है आपका गुगेनहाइम फेलोशिप 2020 से सम्मानित किया गया था। तो आपके चार जो भारतीय अमेरिकी थे उन्हें गुगेनहाइम फेलोशिप 2020 अवार्ड से सम्मानित किया गया था। याद रखना है चार हैं आपके डी बेसिस पर हम इनके चार को, इन चार नामों को भी डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में। तो ये थे हमारे आज के कुछ current important current affair. I hope आपको ये पसंद आए होगी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और इस वीडियो का पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप सोशल मीडिया के सभी प्लेटफॉर्म पर नॉलेज द ambition के साथ जुड़ सकते हो, जहां पर ये क्वेश्चन डेली बेसिस पर पोस्ट कर दिए जाते हैं। तो इन ये सभी पोस्ट्स आप, आप मेरे blog knowledge for ambition dot blogspot पर भी पढ़ सकते हैं। लिंक में लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, best of luck for your bright future.